ग्रीडिंग्स तू आल अफ मैं फ्रेंड्स दिस डॉक्टर उमेश आज एक क्रांतिकारी विचार के साथ में आपके सामने आया हूँ क्रांतिकारी विचार यह विचार मुझे किसी सोशल मीडिया से मिला है बहुत एक लंबी डिसकुशन है कि आपके लाइफ का परपज क्या है और वहाँ पर जब बहुत सारे विउद आते हैं तो सादू संतों के अपनों के विचार है इश्वर पराप्त करना है, विश्वशान्ती पराप्त करनी है इफिश्वशानती में अपने योगदान देना है राजनेतिक लोगों का अपना विचार है दार्शनयों का अपना विचार है और वो सारे विचार कॉमन में उपर थोप देते हैं स्टूडेंट्स के लिए मोटिवेट कर रहे होते हैं कि आपके purpose of life कुछ ऐसा होना चाहिए और उससे motivate होकर कि students के direction change हो रही है rather than demotivated हो रही है अपने life के goals को achieve करने के लिए अब purpose of life क्या होता है वई ऐसे common man approach करिए common man common man के thoughts से दोचेंगे हम हमारा purpose of life है जो task right now हमारे सामने है उसी को ही बहतरीन तरीके से complete करें यदि आपको student है तो अपने पढ़ाई पर focus करिए अपने academic growth पर focus करिए अपने physical health पर focus करिए वो आपका purpose of life of that moment है यदि आप किसे job में है या किसे business में है जिस काम को भी आप करते हैं तो उस काम को उस काम को कुछ ऐसा करें जिसमें honest stage लगती हो उसमें country का growth नजर आता हो country की GDP बढ़ाने में आपका योगदान हो तो वो purpose of life है as working people interpersonal relationship पर आजाते हैं तो हमारा behavior दूसरों के लिए कैसा है क्या हम एक सभी समाज को पुस्तुत कर रहे हैं उसका प्रतिदित्व कर रहे हैं या शर एक abusive language का यूज करते हैं वो बापस में बात करते हैं तो purpose को identify वही हो जाता है और उसी सोई पता चलता है कि मैं यह सही कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ उसी समें एक silent consciousness आवास देती है कि this is not purpose of life or this is your purpose of life you are happy तो purpose of life momentally होता है उसी moment को पूरी तरह से जीए अच्छे से जीए chemistry का अस्पेक्ट से बताऊंगा हमारे कुछ brain से neurotransmitter release होते हैं happiness feeling देते हैं serotonin है, dopamine है ऐसे कुछ neurotransmitters होते हैं तो जब हम कुछ भी अच्छा काम करते हैं तो हमें वह chemical release हो जाते हैं और हमारे को एक अच्छी feeling देते हैं feeling of happiness feeling of excitement बस वही achieve करना है यह purpose of life है as a common man जो कि 99% हम common man हैं पुरे word में 1% ही है जो एक अलग विचारधारा रखते हैं उन्में कुछ सादूसंत हो सकते हैं कुछ राजनेतिक हो सकते हैं कुछ दार्षनी को सकते हैं उनकी विचारधारत हैं हमारे जिनकी नहीं चलेगी विचार करिए करांटी कारी विचार है थैंक यू